Hello friends, recipe Pitaara channel में मैं रंजू जी आप सबका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल वीडियो लेकर आए हैं, जो कि बदलते मौसम के साथ आपके फैमिली को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रखेगा, सर्दी खांसी से दूर रखेगा और मेरे ख्याल से लगभग हर फैमिली की ज़रूरत होती है यह। जी हाँ, तो आज हम हल्दी वाला दूध बनाएंगे। तो मैंने लिया है एक गिलास भर कर के दूध, क्योंकि मुझे एक ही गिलास हल्दी वाला दूध बनाना है तो मैंने उतना ही दूध लिया है। बाकी आप अपने हिसाब से दूध की क्वांटिटी कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो दूध को मैंने रख दिया है गर्म होने के लिए। दूध में अच्छे से उबाल आ गया है और मैंने दूध में एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है। अगर आपको कच्ची हल्दी मिल जाती है तो ज़्यादा फ़ायदेमंद है, नहीं तो आप इस तरह से सूखी हल्दी का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसी के साथ मैं इसमें एक चौथाई चम्मच से भी थोड़ा कम सौंठ का पाउडर ऐड करूँगी और चम्मच से चलाते हुए दूध को लगभग 10 मिनट तक पकाएंगे लो फ्लेम पर, जिससे दूध बहुत ही अच्छी तरह से पक जाए। और इसी के साथ हल्दी और सौंठ के औषधीय गुण भी दूध के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। यह दूध पक जाने के बाद इतना ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाता है कि इसे बच्चे बड़े सभी बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। यह दूध आप घर के बच्चों को या बड़ों को जिसे भी देना चाहे एक गिलास हर रोज़ दे सकते हैं। तो अगर आप इस दूध को मीठा पसंद करते हैं तो इसमें एक से डेढ़ चम्मच शहद मिक्स कर दें, या आपके पास शहद नहीं है तो गुड़ का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो लगभग दूध 10 मिनट हो गया है पकते हुए, मैं इसमें गुड़ का पाउडर ऐड करूँगी। तो जब गुड़ का पाउडर आप इसमें ऐड करें तो चूल्हे का फ्लेम बंद कर दें और लगभग एक मिनट तक दूध को ठंडा होने के बाद ऐड करें, नहीं तो हो सकता है कि दूध फट भी जाए। तो मैंने दूध को एक मिनट तक ठंडा किया है। इसके बाद मैंने गुड़ का पाउडर बनाया हुआ है, गुड़ डाल करके चम्मच से चला देंगे, जिससे गुड़ की मिठास दूध में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो गर्मा गर्म हल्दी वाला दूध बनकर हो गया है रेडी। अब इसे छान लेंगे हम। छानने के बाद ही प्रयोग करेंगे, क्योंकि जो इसमें हल्दी और सोंठ का पाउडर है वो छन जाएगा तो दूध के पीने का टेस्ट और भी अच्छा होगा। तो इस तरह से मैं छान लेती हूँ। हल्दी वाला दूध बनाने की यह रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। अगर दूध को और भी स्वादिष्ट बनाना चाहते हैं तो इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट से इसकी गार्निशिंग भी कर सकते हैं। तो लीजिए, गर्मा गर्म हल्दी वाला दूध बनकर रेडी है। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।